हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल UPSC NUT में स्वागत है। आज 7 दिसंबर के हम daily current affairs की बात करने वाले हैं। फटाफट रिवीजन के माध्यम से बात करेंगे और यहाँ पे समग्र विश्लेषण के साथ, मतलब कि एक्सप्लेन के साथ बात करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहे। आज की जो यहाँ पे हमारी आज की current affairs होने वाली है, 20 current affairs के आसपास बात करेंगे, जो कि एक दिन की 20 current affairs होना अपने आप में सफिशिएंट है। हमारी daily current affairs आती है। अगर आप लोग चैनल पे अभी तक नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद लाइक कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। हमारी सोशल साइट्स की लिंक है, सभी को ज्वाइन कर लीजिए आप। सोशल साइट्स की ज्वाइन पे लिंक करने से क्या होगा कि हम यहाँ पे शॉर्ट नोट्स और पीडीएफ फॉर्म में डालते हैं, तो शॉर्ट नोट्स आपको एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे जैसे कि एमसीक्यू के शॉर्ट नोट्स मिल जाएंगे आप लोगों को, एमसीक्यू आप लोग लगा सकते हो। मोस्ट इंपोर्टेंट कोई खबर रहती है तो वो मिल जाएगी, साथ में कोई टॉपिक पे भी हम यहाँ पे पीडीएफ अपलोड करते रहते हैं, वो मिल जाएगी। तो एग्जाम के लिए भी बहुत सारे नोटिफिकेशंस आते हैं, वीडियो नहीं बन पाती है तो वहाँ पे हम वो भी डालते रहते हैं। तो आज के हम पहले current affairs की बात करते हैं। आज तुम्हारा पहला current affairs कौन सा है, बहुत इंपॉर्टेंट current affairs है और एग्जाम में पूछा जा सकता है। हाल ही में किस देश के मरापी, या रखिएगा मरापी ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है, किस देश का है? इंडोनेशिया का है। अब इतनी बार खबरों में, टीवियों में, न्यूज़पेपर में आप लोगों ने सुना होगा कि मरापी ज्वालामुखी इंडोनेशिया का है, तो ये चीज तो सभी को पता है। बट अब ये थोड़ी ना है कि यही क्वेश्चन आएगा। जो मरापी ज्वालामुखी है वो इंडोनेशिया से, ये तो सही है, लेकिन इसकी अब जो डिटेल से बात है, फैक्ट की बात है, उसको भी जानना जरूरी है। तो इसके बारे में हम जानते हैं। विस्फोट के बाद, जो मरापी ज्वालामुखी विस्फोट हुआ, उस विस्फोट के बाद पर्वतारोहियों के लिए दो रास्ते बंद कर दिए गए हैं। पहाड़ की ढलानों पर रहने वाले ग्रामीणों को संभावित लावा के कारण क्रेटर के मुहाने से 3 किलोमीटर, मतलब कि 1.8 मील दूर रहने की सलाह दी गई है। दुनिया में सबसे ज्यादा सक्रिय यानी एक्टिव ज्वालामुखी इंडोनेशिया में है, क्या रखिएगा, दुनिया में जो एक्टिव ज्वालामुखी हैं वो सबसे ज्यादा इंडोनेशिया में ही है। अगर यहाँ पे देखी जाए कुल कितने हैं, 121 ज्वालामुखी हैं। कितने? 121 वोल्केनो हैं, जिसमें कि 74 ज्वालामुखी सन से 1800 से सक्रिय है, याद रखिएगा। जिसमें 74 जो ज्वालामुखी हैं वो कितने सन से, याद रखिएगा सन 1800 से, याद रखिएगा सन 1800 से सक्रिय अवस्था में है वो। 58 ज्वालामुखी साल 1950 से सक्रिय हैं। जो 58 ज्वालामुखी हैं वो 1950 की साल से सक्रिय हैं। तो कुछ ज्वालामुखी 1800 से सक्रिय हैं, कुछ ज्वालामुखी 1950 से सक्रिय है। अगर यहाँ पे ज्वालामुखियों की टोटल बात की जाए तो लगभग 121 ज्यादा है और ये सभी सक्रिय ज्वालामुखी है। तो आप सोचिएगा कि कितना इंपॉर्टेंट ये खबर बन जाती है और एग्जाम के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट current अफ़ेयर्स की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट current अफ़ेयर्स हमारी कौन सी है उसको देखते हैं। दुनिया का पहला, याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला पोर्टेबल अस्पताल आरोग्य मेतारी एंड क्यूब कहां पर खोला गया है?
दुनिया का पहला पोर्टेबल अस्पताल है और यह आरोग्य मेतारी एंड क्यूब गुरुग्राम हरियाणा में खोला गया। यहाँ पे भारत में ही खोला गया है, रखिए कहाँ पे खोला गया, भारत में खोला गया है और ये हरियाणा में, हरियाणा के गुरुग्राम में। अब इसके बारे में बात करते हैं, क्या इस तरीके से काम करेगा, इसका क्या महत्व है। तो दुनिया के पहले पोर्टेबल अस्पताल आरोग्य मैत्री एंड क्यूब का 2 दिसंबर को 2023 में हरियाणा में इसका अनावरण किया गया है, मतलब का इसका उद्घाटन किया गया है। यह आपदा के समय, याद रखिए किसके समय, आपदा के समय, तभी तो है पोर्टेबल, आपदा के समय प्रयोग किए जाने वाले अस्पताल है। इस अभिनव आपदा अस्पताल में बहत्तर क्यूबिस निहित है और इसमें से प्रत्येक में आवश्यक उपकरण, आपूर्ति, सप्लाई की श्रृंखला है। इन क्यूबिक्स को प्राकृतिक आपदाओं और मानवीय संकटों को मद्देनजर महत्वपूर्ण चिकित्सालय देखभाल, मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए सरलता से डिजाइन किया गया। ऐसा कहा जा रहा है कि सिर्फ ये एक घंटे में ही 200 बेडों की व्यवस्था कर लेंगे, 200 रोगियों को एक साथ यहाँ पे मतलब भर्ती कर सकते हैं। ये ऐसा अस्पताल होगा, एक घंटे में 200 रोगियों को यहाँ पे ये भर्ती कर सकते हैं और ये एक पोर्टेबल अस्पताल है, मतलब कि हाल तुरंत एक घंटे में इसको बनाया जा सकता है। सोचिएगा कि कितना इंपॉर्टेंट इस खबर को जानकर आप लोग खुशी होगी। नेक्स्ट करंट की तरफ बढ़ते हैं। पहले सर्वेक्षण पोत वृहद संधायक को भारतीय नौसेना को सौंपा गया है, इसका निर्माण किसने किया? पहला जो सर्वेक्षण पोत है संधायक, जिसको भारतीय नौसेना को सौंपा गया है, इसका निर्माण Garden Reach Ship Builders and Engineers के द्वारा किया गया है। कहाँ का है ये? कोलकाता में बनाया जा रहा है यार, कहाँ पे? कोलकाता में बनाया जा रहा है। चार सर्वेक्षण पोत में से पहला संधायक यार दो हजार तीन हजार पच्चीस भारतीय नौसेना को सौंपा गया है। याद रखिएगा चार की यहाँ पे अनुमान है, चार को यहाँ पे बनाने की बात की जा रही है, जो कि पहला संधायक इसका नाम दिया गया है, इसको नौसेना को सौंप दिया गया है। इन चार सर्वेक्षण पोतों के लिए 30 अक्टूबर 2018 को अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए थे और इसका निर्माण की बात की जाए तो 12 मार्च 2019 से आरंभ हो गया था। संधायक को तैयार करने में 80% स्वदेशी सामग्री का उपयोग किया गया है। तो संधायक जो है उसको नाम दिया गया है सर्वेक्षण पोत का। संधायक में 80 जो प्रतिशत सामग्री है उसको स्वदेशी रूप से, भारत की स्वदेशी का प्रयोग किया गया, केवल 20 प्रतिशत ही सामग्री का विदेश से आयात किया गया। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, संधायक के बारे में एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट करंट अफेयर्स की तरफ बढ़ते हैं। उससे बताने से पहले हमारी बहुत सारी सीरीज चल रही है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार देख लीजिए। बाकी एक बार आप चैनल पे जाके भी चेकआउट कर लीजिए, जहाँ पे आपको पता लग सके हमारी कौन कौन तरीके की वीडियो आ सकती है। क्योंकि यहाँ हमारी daily current affairs, weekly current affairs, monthly current affairs, ये तीनों करंट अफेयर्स तो आप कंटिन्यूसली आती हैं। अदरवाइज टॉपिक पर एक कोई करंट अफ़ेयर्स रहती है उस पर भी वीडियो आती है। जैसे कि मारापी ज्वालामुखी है, मारापी ज्वालामुखी पे जो आज हमने बात की है ये छोटी सी बात की है। अब इस मारापी ज्वालामुखी पे जो भी पूरी बात होगी डिटेल से बात करने के लिए एक पूरी पैसिफिक वीडियो बनाई है। उस वीडियो के माध्यम से आपको मारापी ज्वालामुखी के बारे में, इंडोनेशिया के बारे में, कौन कौन से ज्वालामुखी हैं, इन सब के बारे में एक एक करके वहां बात करेंगे। तो इसलिए ऐसी वीडियो भी टॉपिक वाइज भी डलती है, वो भी आप जाके देख सकते हैं। तो एक बार आप लोग चैनल पे जाके यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक पे जाके चेकआउट कर लीजिए, आपको सारा मिल जाएगा। क्वेश्चन की बात करते हैं, पुरुष वॉलीबॉल क्लब विश्व चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? पुरुष वॉलीबॉल क्लब विश्व चैंपियनशिप का आयोजन है कि भारत में किया जा रहा है। कहाँ पे? भारत में। अगर हम देखें तो यह आयोजन बेंगलुरु में कोरमंगला इंडोर स्टेडियम में किया जा रहा है। तो कोरमंगला इंडोर स्टेडियम कहाँ पे है? यहाँ रखिए, कर्नाटक में है, बेंगलुरु में है। यह पहला मौका है जब यह प्रतिष्ठित टूर्नामेंट भारत में आयोजित किया जा रहा है। इंपोर्टेंट हो रहा था क्योंकि पहले ही बार हो रहा है। इस टूर्नामेंट छाप में, इस टूर्नामेंट टॉप में छह टीमें भाग लेंगी, जिसकी federation international de volleyball, volleyball के सभी रूपों के लिए अंतर्राष्ट्रीय शासी निकाय है। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लेजॉन में स्थित है। कहाँ पे? स्विट्जरलैंड के लेजॉन में स्थित है international federation international de volleyball. तो इसका आयोजन के साथ ये भी भाग लेगी। तो ये इंपोर्टेंट है क्योंकि भारत का पहली बार मौका है जहां पुरुष वॉलीबॉल क्लब चैंपियनशिप का आयोजन बेंगलुरु में किया जा रहा है और Koramangala indoor stadium. Next question की बात करते हैं। आप लोगों ने चैनल पे नए थे सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो पसंद लाइक भी किया होगा, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर किया होगा। क्वेश्चन है, Bharat Ratna doctor B R Ambedkar का कौन सा महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया? याद रखिएगा, Bharat Ratna doctor B R Ambedkar को दिया गया था और उनका महापरिनिर्वाण डे की बात की जाए, दिवस की बात करें तो छियासीवां मनाया गया। कौन सा? 86वां मनाया गया है। इसके बारे में बात करते हैं हम। राष्ट्र Bharat Ratna doctor B R Ambedkar ने को उनके अड़सठवें महापरिनिर्वाण दिवस पर श्रद्धांजलि दी गई है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में संसद परिसर में बाबा साहेब अंबेडकर को पुष्पांजलि अर्पित भी की। उनका जन्म की बात की जाए तो उनका जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को हुआ था महू में। महू कहाँ पे? याद रखिएगा एमपी में, मध्य प्रदेश में। यह संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी रहे हैं। क्वेश्चन इसको प्रीवियस ईयर में कई बार आ चुका है स्टेट पीसीएस में कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Doctor B doctor B R Ambedkar ही थे। उन्होंने भारतीय संविधान सभा के जनक के रूप में भी याद किया जाता है और साल उन्नीस सौ सैंतालीस में डॉक्टर अंबेडकर स्वतंत्र भारत की पहली कैबिनेट के कानून मंत्री भी रहे। तो ये भी क्वेश्चन कानून मंत्री भी आता है कि पहले कैबिनेट के स्वतंत्र भारत में कानून मंत्री कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर ही थे। तो इनके बारे में जितना भी आप लोग पढ़ सको पढ़ लीजिए, क्वेश्चन कहीं ना कहीं से बनते हैं इनके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रो कबड्डी लीग की पटना पायरेट्स टीम का टाइटल स्पॉन्सर कौन है? तो याद रखिएगा, जो प्रो कबड्डी लीग की पटना पायरेट्स टीम है उसका टाइटल की बात किया तो बिहार सरकार है। क्या है? बिहार सरकार, याद रखिएगा।
बिहार सरकार इसका टाइटल है। इसके बारे में जाने तो बिहार सरकार प्रो कबड्डी लीग की पटना पायरेट्स टीम को स्पॉन्सर करेगी और बिहार सरकार प्रो कबड्डी लीग की पटना पायरेट्स टीम को टाइटल स्पॉन्सर भी होगा। पटना पायरेट्स के खिलाड़ी आनंदमय बिहार जैसी लिखी जर्सी पहनकर खेलेंगे। तो याद रखिएगा, जो उनकी जर्सी पे लिखा होगा वो आनंदमय बिहार लिखा होगा और उस प्रकार की जर्सी को पहनकर, मतलब कि जो कपड़े पहनते हैं उस पर ये चीज लिखी होगी। बिहार पहली बार किसी खेल का प्रायोजक बन रहा है, मतलब कि स्पॉन्सर बन रहा है। प्रो कबड्डी लीग में पटना के संदीप कुमार को पहली बार बिहार से पटना पायरेट्स टीम को चुना गया है। तो याद रखिएगा, तो ये इंपॉर्टेंट पटना की खबर है। पटना के पीसीएस में जो भी एग्जाम आते हैं बिहार के, उसमें पूछा जा सकता है या फिर कोई भी बिहार का एग्जाम है उसमें आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, insolvency and bankruptcy board of India, मतलब कि आईबीसी, याद रखिएगा IBBI, insolvency and bankruptcy board of India के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसको कार्यभार संभाला गया है? तो जीतेश जॉन जी ने यह कार्यभार संभाला हुआ है। साल 2001 के बैच भारतीय आर्थिक सेवा अधिकारी जीतेश जॉन ने insolvency and bankruptcy board of India के कार्यकारी निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला हुआ है। वहीं इस साल अक्टूबर में संदीप गर्ग को आईबी आईबीबीआई को पूर्णकालिक सदस्य बनाया गया था और आईबीबीआई दिवाला और दिवालियापन संहिता आईबीसी लागू करने वाली एक प्रमुख संस्था के रूप में कार्य करती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। आप लोगों को सोशल साइट्स की लिंक लगे, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप पे सारे पे ज्वाइन कर लिया होगा, क्योंकि वहां पे शॉर्ट नोट्स, पीडीएफ वगैरह अपलोड होती रहती है। क्वेश्चन है, भारतीय मूल के किस उपन्यासकार को सिंगापुर के सर्वोच्च कला सम्मान से सम्मानित किया गया है? भारतीय मूल के उपन्यासकार हैं और इनको सिंगापुर के सर्वोच्च कला सम्मान सम्मानित किया गया, तो मीरा चंद को, याद रखिए किसको, मीरा चंद को। मीरा चंद की अगर बात किया तो इक्यासी वर्ष की मीरा चंद को कलात्मक उत्कृष्टता और देश की कला और संस्कृति की प्रदर्श को समृद्धता बनाने के लिए योगदान के लिए देश को सबसे प्रतिष्ठित कला सम्मान कल्चर मेडलियन, याद रखिए कल्चर मेडलियन पुरस्कार सम्मानित किया गया है। पुरस्कार नंबर है कल्चरल मेडलियन, जो कल्चरल मेडलियन पुरस्कार है इससे सम्मानित किया गया है। राष्ट्रपति थर्मन शनमुगरत्नम ने चंद्र को साथी उपन्यासकार सुचैन क्रिस्टीन लिम और मलय नृत्य के दिग्गज उस्मान अब्दुल हामिद के साथ यह अवार्ड प्रदान किया हुआ है। तो यह अवार्ड जो सिंगापुर का सर्वोच्च कला सम्मान है इसको दिया गया, मीरा चंद को दिया गया है। तो ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्री ने कार्डियो पल्मोनरी रेसिस्टेंस सीपीआर राष्ट्रव्यापी जन जागरूकता अभियान शुरू किया है। तो डॉक्टर मनसुख मंडाविया के द्वारा सीपीआर की शुरुआत की गई। किसकी? सीपीआर की शुरुआत की गई है। कार्डियो पल्मोनरी रेसिस्टेंस पर राष्ट्रव्यापी जन जागरूकता अभियान की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने एन बी ई एम एस द्वारा चलाए जा रहे कार्डियो पल्मोनरी रेस्टिसेशन सीपीआर जागरूकता कार्यक्रम का राष्ट्रव्यापी जन जन जागरूकता अभियान की शुरुआत किया हुआ है। देश का पहला सीपीआर जागरूकता कार्यक्रम है और राष्ट्रीय स्तर पर संचालित किया जा रहा है। तो यह देश का पहला सीपीआर जागरूकता कार्यक्रम है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा भारत के प्रधानमंत्री हैं, राज्य में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण किया गया। तो महाराष्ट्र राज्य में इन्होंने प्रधानमंत्री के द्वारा छत्रपति शिवाजी महाराज का अनावरण किया हुआ है। अगर इनकी बात करें तो महाराष्ट्र में सिंधुदुर्ग स्थित राजकोट किले में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा का अनावरण किया है और पीएम मोदी ने छत्रपति शिवाजी महाराज की समृद्ध समृद्ध विरासत को श्रद्धांजलि भी अर्पित की हुई है। साथ ही वह नौसेना पर 2023 का इवेंट भी शामिल हुए हैं। तो नौसेना का इवेंट तैयार किया, किस दौर नौसेना का इवेंट था और नौसेना के इवेंट के दिन ही इन्होंने छत्रपति शिवाजी महाराज की जो प्रतिमा है उसका अनावरण किया है सिंधु दुर्ग पर स्थित राजकोट किले में। तो ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा उसको याद रखने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नौसेना स्टाफ के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? तो दिनेश त्रिपाठी जो हैं नौसेना स्टाफ के नए उप प्रमुख के रूप में इनकी नियुक्ति की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने किसे वर्ल्ड ऑफ द ईयर से नामित किया हुआ है? तो रिच को। किसको याद रखिएगा, रिच को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है उसकी प्रेस ने वर्ड ऑफ द ईयर नाम से नामित किया हुआ है। क्वेश्चन की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है, इक्यानवी इंटरपोल महासभा का आयोजन कहाँ किया गया है? तो वियना में किया गया। कहाँ पे? वियना में इंटरपोल महासभा का 91वीं आयोजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यहाँ पे, हाल ही में किसने विकलांग व्यक्तियों के सशक्तिकरण के लिए किस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार जीता है? तो विकलांग व्यक्तियों के सशक्तिकरण के लिए उत्कृष्ट कार्य जीता है प्रशांत अग्रवाल जी ने। याद रखिएगा, प्रशांत अग्रवाल जी ने राष्ट्रपति पुरस्कार इन्होंने अपने नाम कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करती है, कॉप 28 में किसी नवीकरणीय प्रयासों के लिए अंतर्राष्ट्रीय सम्मान मिला हुआ है? तो बिहार सरकार को, किसको? बिहार को मिला हुआ है कॉप 28 में नवीकरणीय इनोवेशन प्रयासों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ऑटिज्म पर लघु फिल्म महोत्सव, एक लघु फिल्म महोत्सव की मेजबानी करेगा तो कौन करेगा ऑटिज्म पर? तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम बोले तो केरल राज्य करने जा रहा है, याद रखिएगा थोड़ा सा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज हमारे अंतिम पड़ाव पर है। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लीजिए, एक बार आप लोग चैनल पे चेकआउट कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है। हाल ही में ग्यारहवां बांग्लादेश पुस्तक मेला कहाँ पर शुरू किया गया? तो कोलकाता में, याद रखिए कहाँ का मेला है? बांग्लादेश का है, बांग्लादेश का पुस्तक मेला, याद रखिए बुक स्टॉल है।
पुस्तक मेला है और यह कोलकाता में शुरू करने जा रहा है। तो ग्यारहवा है और ये बांग्लादेश का है। आईबीए जूनियर विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो आर्मेनिया में कहाँ गया है? कहाँ पे? आर्मेनिया में किया गया जूनियर विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन। तो आज की हमारी जो current अफ़ेयर्स थी उस पर मोस्ट इंपोर्टेंट जो बातें की हैं इंपॉर्टेंट थी, आप लोगों ने देखी होगी, पसंद आई होगी, लाइक किया होगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात करेंगे। वीडियो का बहुत बहुत धन्यवाद।